जय हिंद सभी को, मैं राहुल देसवाल एक बार TOPTAK पे स्वागत करता हूं। तो भाई साहब OFFICIAL NOTICE आपका आ चुका है कि रेलवे में NTPC CBT 2 के एग्जाम कब होंगे और ग्रुप डी के एग्जाम कब होंगे। अभी कुछ देर पहले ही मैंने एक वीडियो बनाई थी कि कब हो सकते हैं, और भाई साहब जैसे ही बाहर निकला हूं 15 मिनट में नोटिस भी आ चुका है कि कब कब एग्जाम होने हैं और आपकी किन किन शर्तों को उन्होंने मान लिया है। तो कभी-कभी तो मेरे भाई ऐसा लगता है जुबान पर सरस्वती माता बैठ जाती है, जो बोला और वही सत्य होने वाला है। एक बार देख लेते हैं आपको सारी बातें उन्होंने क्या क्या कही हैं। तो आपको ये यहाँ पर दिख रहा हो, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं, लीजिए, और आपको थोड़ा साफ दिख जाएगा। आ जाइए। तो देखिए क्या कहा है, Ministry of Railway in terms of order number E R B one दो हजार बाईस तेईस जीरो छह date is छब्बीस जीरो वन दो हजार बाईस has constituted a committee to examine the concern of candidate of CN zero one दो हजार उन्नीस non-technical popular category and CNRRC zero one दो हजार उन्नीस level 1, जो कि एनटीपीसी के लिए और ग्रुप डी के लिए कमेटी बनाई थी उसके बारे में बताया। कुछ ऐसा बहुत कुछ नहीं कह दिया उन्होंने। It has been now been decided as follows. तो उन्होंने अब अपना ऑफिशियली स्टेटमेंट दे दिया और डिसाइड कर लिया है कि कब एग्जाम लेंगे और मेरे भाई कितनी आपकी शर्तें मान ली गई हैं। सारी बातों को पढ़ लेते हैं एक बार। तो पहला पॉइंट, तो पहला पॉइंट लेकर यहां पर चलते हैं। क्या मानना है पहला पॉइंट? तो पहला पॉइंट आपका 20 times unique candidates will be short listed with pay level wise for second stage computer based test, यानी सिंपल सिंपल 20 गुना बच्चे लिए जाएंगे NTPC CBT 2 एग्जाम के लिए। आपको आवाज आ रही होगी, बिल्कुल क्लियर आ रही है। यानी कि जो पहला पॉइंट हमारा सबसे बड़ा था, क्योंकि देखिए ट्विटर पर किसी ने बताया, किसी ने कहीं बताया, ये न्यूज तो आप पहले भी सुन चुके हो, परंतु बिल्कुल ऑफिशियली अभी तक कहीं से भी नहीं आई थी और जो OFFICIAL NOTICE आ चुका है तो NTPC CBT 2 के बारे में यहाँ पे बता दिया है कि पक्का पक्का 20 गुना छात्र लिए जाएंगे। अभी आगे पता लगेगा कि उन बच्चों का क्या होगा जिनका पहले ही नाम आ चुका था। तो आगे देखते हैं, तो आगे चलते हैं, लीजिए इसको ऊपर कर लेते हैं, आ जाइए। The candidates already announced qualified will continue to remain qualify, यानी जो पहले ही क्वालिफाई हो चुके थे, यानी जिनका पहले ही नाम आ चुका था, साढ़े तीन चार लाख बच्चे जो भी थे अप्रोक्स, उन बच्चों का ऐसा का ऐसा नाम रहेगा। उसके अलावा कुछ साढ़े तीन या तीन लाख बच्चे नए लिए जाएंगे, यानी कुछ साढ़े तीन चार लाख बच्चों का और नाम उस लिस्ट में जुड़ जाएगा और वो नाम आपका भी हो सकता है। यानी आपको तैयारी पूरी रखनी है, क्योंकि एग्जाम की डेटा भी बताता हूं, कुछ ही दिनों में एग्जाम आने वाला है आपका, ठीक है। उसके बाद बहुत सारी खुशखबरियां, सारी सुनते रहो। द लिस्ट ऑफ, शेयर करे बिना नहीं रुक पाओगे, इतना कहता हूं। The list of additional candidates getting shortlisted will be notified at each pay level, यानी कुछ दिनों में आपके सामने जो और बच्चे लिए जाएंगे वो भी आपके सामने आ जाएंगे। RRB wise second stage CBT for each pay level with all candidates of one RRB accommodated in a single shift, which should be should eliminated normalization wherever single shift is not possible because of capacity constraints or otherwise. Percentile based normalization will be done.
कोशिश की जाएगी, जो ये वाली लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है, इस लाइन को जरूर सुनिए। कोशिश की जाएगी मेरे भाई कि आपकी एक ही जो सीबीटी टू होगा एनटीपीसी का, अभी ग्रुप डी पर भी आएंगे, सीबीटी टू का एग्जाम एक ही शिफ्ट में करा दिया जाए, जिससे नॉर्मलाइजेशन की भड़क ना रहे। होता है ना यार कि भाई तीन तीन चार चार शिफ्टों में होता है तो नॉर्मलाइजेशन हो जाता है, खेल नया आ जाता है, तो एक ही शिफ्ट में कोशिश कराई जाएगी। परंतु इतने सारे बच्चे, सात एक लाख बच्चे होंगे, तो पेपर कराने में एक दिन में दिक्कत आएगी। तो वो कह रहे हैं कोशिश तो यही कराई जाएगी एक दिन में हो जाए। अगर कोशिश के बाद भी ऐसा लगा दो तीन दिन में एग्जाम हो रहे हैं, दो तीन शिफ्टों में हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में परसेंटाइल बेस्ड आपका नॉर्मलाइजेशन कराया जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है उस कंडीशन में परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन, जो कि एक अच्छा नॉर्मलाइजेशन होता है जिससे कि कोई दिक्कत नहीं आती, बिल्कुल एकदम एक्यूरेसी बनी रहती है, किसी के साथ गलत नहीं होता, तो वो वाली नॉर्मलाइजेशन कराई जाएगी। उसके बाद आगे पॉइंट है C N R R C zero one दो हजार उन्नीस लेवल वन, ये हो गई अब ग्रुप डी की बात। एनटीपीसी की बात है अभी रुक गई यहाँ पर, अब ग्रुप डी की बात। Will be a single stage exam, कि वो एक ही स्टेज में एग्जाम होगा। ग्रुप डी का अभी कहा जा रहा था ना कि भैया अभी सीबीटी टू भी होगा ग्रुप डी के लिए, कि भाई सेकंड स्टेज एग्जाम भी होगा। ग्रुप डी में इसे मना कर दिया, कह दिया कि भैया एक ही एग्जाम होगा, there will be no second stage CBT, यानी कि कोई सेकंड स्टेज सीबीटी नहीं होगा। RRC wise CBT will be held for level one, also maximum available capacity is recommended to be used to significantly reduce the number of shifts involved for each RRC and to speed up the examination process. कोशिश की जाएगी एक ही दिन में ज्यादा से ज्यादा बच्चों का एग्जाम लिया जाए, जिससे कि कुछ ही दिनों में एग्जाम हो पाए। ऐसा होता है ना कि भाई बच्चे तो करोड़ों में, तो ऐसे तो चार पांच छह महीने तक एग्जाम चलेंगे, तो वो कह रहे हैं एक ही दिन में हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों का एग्जाम कराएंगे, जिससे हम कुछ दिनों में एग्जाम जल्दी से जल्दी खत्म कर पाएं, जिससे बच्चों के जल्दी से जल्दी रिजल्ट दे पाएं और उन्हें जॉब दे पाएं। उसके बाद हम आगे वाले पॉइंट पर आते हैं, लीजिए इसे ऊपर खींच, खींच देते हैं। इसके बाद यहां पर आगे अब percentile based normalisation which is a simple and easy to understand will be used wherever the number of shifts involved are more than one. अगर जहां भी एक से ज्यादा शिफ्ट इन्वॉल्व होंगी किसी दिन की भैया एक से ज्यादा शिफ्ट हो रही है, तो परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन होगी, जो कि सिंपल और इजी है अंडरस्टैंड में, तो कोई दिक्कत ना हो किसी बच्चे के साथ। मेडिकल स्टैंडर्ड वैसे के वैसे रहेंगे जैसा कहा गया था आईआरएमएम के द्वारा, इंडियन रेलवे मेडिकल मैनुअल द्वारा। उसके बाद अगर अब आ जाती है ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों की बात, भाई ये भी मेन मुद्दा था कि भैया ठीक है ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे बहुत से कह रहे थे कि सर हमारा 2019 के बाद बना है क्योंकि उस समय तक बन नहीं पा रहा था, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका सर्टिफिकेट भी मान्य होगा, पर किस कंडीशन में आप अगर इनकम, अपना इनकम का सर्टिफिकेट पिताजी वगैरह का दिखा पाओगे तो, और वो तो यार अगर आप ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनाने जाते होगे तो इनकम का सर्टिफिकेट तो सब पे होता ही है, यहाँ पे पढ़ सकते हो। और फिर मैं डेट बताता हूँ कब कब एग्जाम डेट होनी है, सीबीटी वन और सब कुछ दे रखा है। अगर आप सोचोगे कि सर कहाँ दे रखा है, तो देखिए यहाँ पे देखा दे रखा है शेड्यूल टेंटेटिव ऑफ सीएन और इधर ग्रुप एनटीपीसी और ग्रुप डी की डेट दे रखी है यहाँ पे, है ना, उस पर आते हैं, बट जो चीजें हैं उनको पहले पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर थे कि भैया any available of income EWS वालों के लिए कि भैया any available of income and asset certificate for candidates who have applied under economically weaker section. तो आपके पास इनकम का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर आपके पास कोई भी एसेट सर्टिफिकेट। तो इनकम का सर्टिफिकेट तो भैया सब पे होगा जिन्होंने भी ईडब्ल्यूएस वाला बनवाया होगा, तो वो सभी पे मिल जाएगा। अब आ जाते हैं मेरे भाई डेट कि डेट कब कब और कैसे कैसे रहने वाली है, ठीक है, देख लेते हैं, शेड्यूल देख लेते हैं, आ जाइए। Schedule tentative of C N zero one दो हजार उन्नीस यानी एनटीपीसी और ग्रुप डी की डेट्स। तो revise results of all pay levels to be declared by the first week of April 2022, यानी कि पहले तो रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए। भाई पहला मुद्दा क्या है, जिन बच्चों को और लिया जाएगा कौन कौन से वो बच्चे रहेंगे उनके बारे में अप्रैल 2022 के पहले ही हफ्ते में पता लग जाएगा आपको, ठीक है। अब उसके बाद second stage CBT for pay level six to be held in May 2022। अभी थोड़ी देर पहले मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था कि मई 2022 में आपके एग्जाम स्टार्ट होंगे, बताई थी, बताई थी, बिल्कुल बताई थी। तो यहाँ पे भी ये लिख रखा है सबसे पहले लेवल सिक्स के आपके एग्जाम कराए जाएंगे जो कि मई 2022 में स्टार्ट हो जाएंगे। पहले लेवल सिक्स होगा, फिर उसके बाद किसी और लेवल के होंगे, और साथ में ये कह रखा है उनमें गैप बनाए रखेंगे। Second stage CBT for other pay level, यानी जो और लेवल वाइज जो आपके पेपर होंगे, जो other pay level to be conducted after giving a reasonable gap. जैसे पहले वाले का तीन चार पांच छह दिन में एग्जाम हुआ लेवल सिक्स का, उसके बाद चार पांच दिन का गैप देंगे, फिर अगले का स्टार्ट कर देंगे। इसी तरह से सबके लेते लेते कब तक खत्म कराने हैं वो यहाँ पे दे देते हैं। It has been decided to follow revised methodology with special condition for conduct of CBT for level 1 due to elimination of second stage CBT at extra. ये कुछ नहीं है इतना खास। This will involve mobilizing of additional infrastructure and logistics to conduct CBT for level 1 with significant increase in per shift recruitment. Efforts will be made to have the exam conducting agency conducting agency ECA on board to conduct the CBT for level 1 as early as possible. कहा जा रहा है कि जल्दी से जल्दी सीबीटी का जो एग्जाम है, जो सीबीटी आपका लेवल वन का एग्जाम है, उसे भी लिया जाए, यानी सभी लेवल के एग्जाम को जल्दी से जल्दी लिया जाए। Hence CBT for level 1 is planned to be held tentatively for July 2022 onwards, यानी 2022 तक सारे एग्जाम, जुलाई वो जुलाई तक सारे एग्जाम हो जाएंगे। और ये नोटिस में आखिरी में बताया गया है, नीचे चेयरपर्सन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स, और डेट है ये आज की दस तीन दो हज़ार बाईस। तो मेरे भाई बहुत अच्छी है वो थी नोटिस। अब आप कहोगे कि सर तैयारी कैसे की जाए, ये तो आपने सारी चीजें इन्फॉर्मेशन तो दे दी। तो मेरे भाई आपको पता है बहुत सारे बैच आपके चल रहे हैं, चाहे ग्रुप डी का हो आपका, ठीक है, चाहे आपका एनटीपीसी का हो, चाहे आपके एसएससी वगैरह के, बहुत सारे बैचेस आपके चल रहे हैं। और ये सभी बैचेस सिंपल एक ही ऐप पर मिल रहे हैं, इंडिया की सबसे बेस्ट ऐप, और नाम आपने सुना ही होगा TOPTAK। शायद ही कोई बच्चा हो जिसे TOPTAK के बारे में पता ना हो। TOPTAK एक ऐसी ऐप है जिसे ना हजारों से ज्यादा अधिक बच्चों का क्या करवाया, सिलेक्शन करवाया। तो मेरे भाई, और ऊपर से मेरा पूरा पूरा सपोर्ट, मैं भी तो वहां पर हूं और मेरा होना ही सिलेक्शन है आपका। तो TOPTAK App इंस्टॉल करें, TOPTAK यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे साथ रोज रात नौ बजे TOPTAK यूट्यूब पर भी पढ़े और ऐप पर भी पढ़े। तो TOPTAK यूट्यूब पर रोज रात नौ बजे मुझसे जुड़ना ना भूले। तो मिलते हैं आज रात नौ बजे। ओके बाय, लव यू, जय हिंद, जय भारत। और जाके अभी कोर्स ले लीजिए, क्योंकि अब मेरे भाई देखिए अभी से कॉम्पिटिशन शुरू हो चुका है, ठीक है। ओके बाय, लव यू, जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं आज रात नौ बजे।